दोस्तों ये है करनाटक में समुद्र के किनारे बसा बड़ा ही महतपूर्ण उडूपी शहर ये शहर बैंगलोर से 422 किलोमेटर की दूरी पर मौजूद है ये जगा करनाटक के एजुकेशनल, इंडस्ट्रिल और कमर्शल सेंटर मेंगलोर से 55 किलोमेटर की दूरी पर मौजूद है ये शहर समुद्र तल से 27 मीटर की उचाई पर 68 किलोमेटर के इलाके में फैला हुआ है ये शहर करनाटक के सबसे तेजजी से विक्सित होते हुए शहरों में गिना जाता है साथी साथ ये एजुकेशन में और करनाटक की सबसे मशुहूर टूरिस्ट अट्रैक्शन के तोर पर भी जाना जाता है 2011 की जनगरना के समय ही यहाँ पर भी डेमोग्राफी का हिसाब लगाया गया था जिसमें पता चला कि यहाँ 2,15,000 विभिन धर्मों के लोग रहते हैं आसपास के मेटरो एरिया को मिला लिया जाए तो तकरीबन 4,36,000 लोग रहते हैं यहाँ की जन संख्या और क्षेतरफल को ध्यान में रखते हुए जन संख्या घनत्व निकाला जाए तो यहाँ करीब 2300 व्यक्ति प्रतीवर किलोमेटर का जन संख्या घनत्व पाया जाता है यहाँ की अबादी में भेन धर्मों के लोग पाये जाते हैं जिनमें सबसे ज्यादा 84 प्रतिशत लोग हिंदू धर्म में विश्वास रखते हैं साथी 8 प्रतिशत मुस्लिम और 7 प्रतिशत लोग इसाई धर्म को मानते हैं करनाटक में भासाओं की बात करें तो आपको लग रहा होगा कि यहां सबसे ज़्यादा कंड़ा बोली जाती है लेकिन ऐसा नहीं है यहां की लगभग 52 फीसदी अबादी तूलू भाशा में बात करती है कंड़ा बोलने वाले लोग लगभग 16 प्रतिशत के आसपास हैं इसके तेरवी शताग्दी में वेशनव संत माधवाचारिय ने यहां पर श्री कृष्ण मंदिर की नीव रखी थी इसके बाद उन्होंने यहां अदवयत वेदांत दर्शन पर बेस्ट अस्टमट की स्थापना की यहां उसी समय बाद मंदिरों के बनने का सिलसिला शुरू हुआ मंदिरों के बनने की वज़े से करनाटक के विभिन क्षेत्रों में ब्रहमनों का आगमन शुरू हुआ इसलिए यहां की डेमोग्राफी में देखें तो कुल जनसंक्या में से 10 प्रतिशतों केवल ब्रहमन हैं इस शहर की अर्थववस्था की बात करें तो यह शहर आर्थिक मिल्क और फूड कोपरेटिवस में काम करते हैं सिंडिकेट बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक की सुरुवात करनाटक के उडूपी शहर से ही हुई थी यहां के इंफ्रस्ट्रक्चर में भी लंबे समय से सुधार होता जा रहा है यहां रियल एस्टेट जैसे बिजनसे काफी फलफूल रहे हैं इसके लावा पावरलूम, शिप्यार्ड, एजुकेशन जैसे सेक्टर्स में यह शहर काफी ज़्यादा फाइनेंशल सपोर्ट हासिल करता है ट्रांस्पोर्ट इंफ्रस्ट्रक्चर की बात करें तो यहां पर बहतरीन सडक, रेलमार्ग और हवाई सुवि हवाई मर्ग से भी उडूपी पहुचना बहुत आसान है, उडूपी का अपना तो कोई एरपोर्ट नहीं है, लेकिन यहां से 55 किलोमेटर दूर में एक इंटरनेशनल एरपोर्ट मौजूद है, जहां से आप भारत के किसी भी कौने में जल्दी से जा सकते हैं कॉंकर्ड रेलवे डिविजन के अंतरगत आने वाला उडूपी रेलवे स्टेशन यहां का महतुपूर्ण रेलवे स्टेशन है, जहां से कन्या कुमारी, बैंगलोर, चेन्नाई, दिल्ली और मुंबई जैसे सहरों तक सीधी ट्रेंस जाती हैं दूसरे ट्रांसपोर्ट आप्शन्स के अलावा, यहां करीबी हारबर यहां से लगभग 5 किलोमेटर दूर है, जिसे माल पे हारबर के नाम से जाना जाता है कैसा लगा आज का वीडियो कॉमेट करके जरूर बताईएगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें